Hello everyone, welcome to our channel. Guys, यहाँ पे हम आज बात करने वाले हैं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग बिहार सरकार के एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। ओके, शुरुआत करते हैं आज के इस नोटिफिकेशन के बारे में। अगर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट मेंशन कर दिया गया है कि आवेदन ऑनलाइन कब से स्टार्ट हुआ है, तेईस सितंबर से। लास्ट डेट रखा गया है इकतीस अक्टूबर तक का, ध्यान रखेंगे। सबसे पहला अगर हम बात करें तो यहाँ पे वेतनमान दिया गया है लेवल वन का, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक अथवा समकक्ष उत्तीर्ण बोला गया है, ठीक है। अनारक्षित के लिए टोटल 99 पोस्ट है, इसके अलावा 35% रिजर्वेशन के साथ 33 दिया गया है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट रखे गए हैं यहाँ पर। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में हम आपसे बात करें तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दे दिया गया है आपको 238, 238 पोस्ट के लिए ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट हमारे पास जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है हमारा शैक्षणिक योग्यता। शैक्षणिक योग्यता ध्यान रखिएगा, जैसे ही ऑनलाइन आएगा, ऑनलाइन आप एप्लीकेशन दे रहे हैं उस समय तक आपकी शैक्षणिक योग्यता जो है अंतिम तिथि तक कंप्लीट होनी चाहिए मैट्रिक की मिनिमम। आरक्षण की बात करें तो क्षैतिज आरक्षण यानी कि पैरेलल रिजर्वेशन आपको यहां पर दिया जाएगा, हॉरिजॉन्टल जो कि रिजर्वेशन है गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग प्रोवाइड किया जाएगा। नेक्स्ट आते हैं अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए क्या कंडीशन रहेगी इसके बारे में आपको बताया गया है। साथ ही साथ ये मेंशन कर दिया गया है कि अगर आपका कोई भी यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट एलिजिबल है तो उसको काउंसलिंग के समय में सभी आपको सर्टिफिकेट्स को लेकर के आने होंगे। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारी बात आती है उम्र सीमा की, तो ध्यान रखिएगा मिनिमम यहाँ पे एज दिया गया है एटीन ईयर्स का, और अनारक्षित के लिए पुरुष वर्ग में सैंतीस साल, अनारक्षित महिला के लिए चालीस साल, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के महिला पुरुष दोनों के लिए चालीस साल, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए पुरुष महिला में बयालीस साल। क्लियर रहेगा? चलिए आगे बढ़ते हैं, जो कि इसमें क्या-क्या कंडीशन है, चयन की प्रक्रिया। सबसे पहले ध्यान रखिएगा अभ्यर्थियों के टेंथ के अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र में जो कि सर्टिफिकेट आपके पास होगा उसमें जितना भी अंक हैं उसके प्रतिशत के आधार पर किया जाएगा। It means कि यहाँ पे कोई एग्जाम आपका नहीं लिया जाएगा, ध्यान रखेंगे कोई भी एग्जाम आपका यहाँ पे नहीं लिया जाएगा। इसके अलावा पॉलिटेक्निक शिक्षा सुदृढ़ीकरण परियोजना के अंतर्गत चतुर्थ वर्गीय कर्मचारियों का यह पोस्ट निकाला गया है। चलिए नेक्स्ट हमारा आता है कि क्या-क्या रहेंगी प्रोसीजर एप्लीकेशन की। तो अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप W W dot D S T dot Bihar dot G O V पर जाकर के आप अप्लाई करेंगे। रजिस्टर करने के बाद आप यहां से डायरेक्ट फॉर्म को सभी रिक्विसाइट फील्ड को कंप्लीट करके, मैंडेटरी फील्ड्स को कंप्लीट करके सबमिट करेंगे। क्लियर रहेगा। यहां पे आपको बताया गया है कि क्या-क्या चीजें आपको यहां पे लगेंगी, यानी कि आधार कार्ड लगेगा, फोटोग्राफ को अपलोड करने का तरीका क्या होना चाहिए, साइज कैसे होने चाहिए, उसके बाद साइन का आपका यहाँ पर क्या चीजें रिक्वायर्ड होंगी, जैसे फाइल साइज क्या होगा, फॉर्मेट क्या रहेंगे। इसके अलावा शैक्षणिक योग्यता में क्या-क्या चीजें आपको अपलोड करनी है, किस तरीके का यहाँ पे क्वालिफिकेशन का डिटेल्स होगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर बताया गया है सारे एक एक स्टेप्स के बारे में कि किस तरीके से आप स्टेप को फॉलो करेंगे। स्टेप फॉलो करने के बाद फाइनल सबमिशन के बारे में आपको दे दिया गया है। यहाँ पे बताया गया है कि कोई प्रॉब्लम आने से आप state dot State dot Bihar dot G O V dot in slash D S T पर जाकर के संपर्क कर सकते हैं। वहां आपका ग्रेवियंसेस अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा हो तो उसके लिए आपको यहाँ पे हेल्प किया जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होने की लास्ट डेट, एप्लीकेशन को सबमिट करने का लास्ट डेट यहाँ पे इकतीस अक्टूबर रखा गया है और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है तेईस सितंबर से। क्लियर रहेगा? तो गाइस आप इन सारी चीजों को ध्यान रखेंगे। ये था आज का Bihar department of science and technology, ठीक ध्यान रखेंगे department of science and technology का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन का अपडेट। बहुत जल्द हम लोग मिलेंगे एक नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.